जब कोई सब्ज़ी समझ में न आए तो एक बार ये स्टफ्ड ग्रीन चिलीज़ बनाकर देखिए और यकीन मानिए, अगर आप इन्हें एक बार बनाकर खाएँगे तो आप सब्ज़ी के टेस्ट को भूल जाएँगे और इन्हें बार बार बना के खाना चाहेंगे। तो स्वागत है आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन वाली स्टफ्ड हरी मिर्ची। इन्हें बनाने के लिए हमने ली है 10 से 12 हरी मिर्ची, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच चाट मसाला, नमक और एक चम्मच बेसन। तो चलिए बनाना शुरू करें। सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसे हम मीडियम फ्लेम पर गरम कर लेंगे। जैसे ही पैन गरम होता है हम इसमें अपने सूखे मसाले डालेंगे और उन्हें हल्का सा भूनेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देते हैं हमारा जीरा, साथ ही हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी सौंफ और जो हमने राई ली थी वो भी डाल देते हैं हम इसमें, और साथ ही हम डाल देते हैं हमारी अजवाइन। अब इन मसालों को हमें ऐसे ही लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेना है, इन्हें अच्छे से भून लेना है। इन्हें भूनने से क्या होता है, इनकी खुशबू तो बढ़ती ही है, साथ ही भुने हुए मसालों का जो फ्लेवर है वो भी काफ़ी उभर कर आता है। तो इन्हें ऐसे ही यूज़ करने की बजाय इन्हें हल्का सा हम पहले भून लेते हैं, जिससे कि हमारी हरी मिर्ची बहुत ही अच्छी बनेगी। मसालों को हमें चलाते रहना है ताकि ये नीचे से जले ना, और इन्हें ऐसे ही चलाते हुए हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक हमें अच्छे से पका लेना है। ज़्यादा नहीं पकाना है, ज़्यादा पकाने से मसालों का टेस्ट है वो ख़राब हो जाता है। तो देखिए ये भुनकर रेडी है, तो हमें बस इन्हें इतना ही बनाना था। अब हम इन्हें ट्रांसफ़र कर देंगे एक बाउल में और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अब फिर से हम वही पैन ले लेते हैं, उसे हल्का सा गर्म करके उसमें हम एक चम्मच हमारा जो बेसन या ग्राम फ्लोर हमने लिया था वो डाल देंगे। इसे हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करना है। बेसन को हमें ऐसे ही चलाते रहना है। बेसन जो है बहुत जल्दी नीचे से जल जाता है, इसलिए हमें इसे लगातार चलाते रहना है। इसे भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक ही पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, वरना हमारा बेसन जल जाएगा और उसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो बेसन की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और ये ऑलमोस्ट पककर रेडी हो गया है। देखिए हमारा बेसन जो है वो ब्राउन कलर का हो चुका है। अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। अब जो मसाला हमने पहले भुना था उसे हम एक जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे हल्का दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीसना है, बस इन्हें थोड़ा दरदरा सा ही पीसना है। देखिए कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी रखनी है इसकी हमें।
बहुत ज़्यादा बारीक नहीं है ये, तो हमें बस ये ऐसा ही चाहिए। अब हम इसमें डाल देते हैं हमारा भुना हुआ बेसन। साथ ही हम इसमें डाल देंगे चाट मसाला और हमारा नमक। आप चाहे तो चाट मसाला की जगह आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। हम चाट मसाला यूज़ कर रहे हैं तो हमें नमक उसी के अकॉर्डिंग डालना है, कहीं ज़्यादा नमक ना हो जाए, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसे एडजस्ट कर लीजिए। अब इन्हें हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमारे सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और मिर्ची के लिए हमारी स्टफिंग अब रेडी है। तो अब इस स्टफिंग को हमारी हरी मिर्ची में फिल कर लेते हैं। जो हरी मिर्ची हमने ली थी उसको मैंने लंबाई में स्प्लिट कर लिया है कुछ इस तरीके से। आप चाहे तो इसके अंदर के जो बीज हैं उन्हें निकाल भी सकते हैं या फिर आप ऐसे ही स्टफिंग भी कर सकते हैं। ये मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं है तो मैंने इन्हें अंदर ही रखा है। अब हम इसमें डाल देंगे हमारा जो तैयार किया हुआ मसाला है। एक एक करके हम अपनी हरी मिर्ची को लेंगे और उसमें ये मसाला फिल कर देंगे कुछ इस तरीके से और इन्हें हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि जो स्टफिंग है वो अच्छे से इसके अंदर सेट हो जाए। तो अब ऐसे ही मैंने सारी मिर्चियों में स्टफिंग फिल कर दी है। जो ये मसाला बच गया है आप इसे बाद में भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसके पराठे भी बना सकते हैं। पराठे में स्टफिंग की तरह से यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे पराठे बनते हैं इसके। तो चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन लिया है और उसमें एक से डेढ़ टेबल स्पून के करीब मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच के करीब हींग। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना ना भी डालें। अब इसमें हम डाल देंगे हमारी हरी मिर्ची। फ्लेम को हमें लो ही रखना है और इन्हें धीरे-धीरे चलाते हुए अच्छे से दोनों तरफ से फ्राई कर लेना है। अगर हम फ्लेम को ज़्यादा करेंगे तो मिर्ची अचानक से चटक के हमारी आंख में भी लग सकती है, तो हम फ्लेम को कम ही रखेंगे और इन्हें अच्छे से पका लेंगे। देखिए हमारी मिर्ची पर वाइट स्पॉट्स आ गए हैं, तो ये और पक कर रेडी हो गई है। आप इसे सर्व कर सकते हैं, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं, सब्ज़ी के साथ एडिशनल सर्व कर सकते हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेक्शन में मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरी रेसिपी को लाइक भी ज़रूर करें। रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.